हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपका INDIAN NAVY TRADESMEN MATE का जो है पेपर समाप्त हो चुका है। सभी रीजन का, मुंबई रीजन का आपका भी बाकी है। मुंबई का एग्जाम होने की आपकी जल्दी संभावना बन रही है। कब आपका एग्जाम होगा, क्या LATEST UPDATE आई है, रिजल्ट आपका कब तक आ जाएगा, कैटेगरी वाइज आपके कितने नंबर हो गए कि आपका DOCUMENT VERIFICATION में नाम आ जाए, कितने नंबर आपके आने चाहिए ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए, सभी बातें इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4U channel को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट आती रहे INDIAN NAVY TRADESMEN MATE की, सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, मुंबई में जो है लॉकडाउन 15 जून तक बढ़ा दिया है। 15 जून तक आपका मुंबई में लॉकडाउन है। उसके बाद आपके पेपर होने की संभावना है। पेपर कब तक होगा दोस्तों? पेपर जुलाई के दूसरे या तीसरे हफ्ते में कराया जाएगा। जो संभावनाएं बन रही है, कोरोना के केसेस कम होते जा रहे हैं दिन प्रतिदिन, जिसके कारण जुलाई के दूसरे या तीसरे हफ्ते में आपका पेपर कराने की संभावना बन रही है। रिजल्ट आपका अगस्त में आएगा। रिजल्ट जो है आपका अगस्त में आएगा। अगस्त में पहले या दूसरे हफ्ते में आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो ये तो होगी मुंबई के एग्जाम की बात, आपके रिजल्ट की बात। अब बात कर लेते हैं आपकी कट ऑफ की। कितने नंबर आपके आए कि आपका सिलेक्शन हो जाए। DOCUMENT VERIFICATION में आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, मेडिकल एग्जाम आपका कैसे होगा, उसके लिए मैंने आपके लिए वीडियो बना रखी है, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं, उस पर क्लिक कर कर आप देख सकते हैं। तो कट ऑफ देख लेते हैं दोस्तों, आपके कैटेगरी वाइज क्या नंबर होंगे। कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं आप किस कैटेगरी से और आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी में 76 से लेकर 78 मार्क्स आपके होने चाहिए, इससे कम पर आपका DOCUMENT VERIFICATION में नाम नहीं आएगा। ओबीसी के लिए 73 से लेकर 75 नंबर, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 70 से लेकर 72, एससी कैंडिडेट के लिए 60 से लेकर 68, एसटी के लिए 62 से लेकर 65, एक्स सर्विसमैन के लिए 60 से लेकर 63, पीडब्ल्यूडी के लिए 65 से लेकर 67। अगर पीडब्ल्यूडी सब कैटेगरी ओएच से है आप तो 68 से लेकर 69, वीएच के लिए 62 से लेकर 66 और एचएच के लिए 61 से लेकर 64। अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं दोस्तों तो ही आपका सिलेक्शन होने के चांसेस बनेंगे। DOCUMENT VERIFICATION में आपका नाम तभी आएगा। क्या क्या आपके डॉक्यूमेंट चाहिए? कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर DOCUMENT VERIFICATION में हमारे पैसे चल जाएंगे, हमारे फ्रेंड था उसके पैसे चले थे, इस टाइप से। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, किसी के पैसे नहीं चलते DOCUMENT VERIFICATION में। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ये समझ लीजिए आप। यानी आप अंतिम पड़ाव पर जाकर बाहर हो जाएंगे अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट्स नहीं बनवाए। समय है आपके पास, अपने डॉक्यूमेंट्स आप बनवा लें। क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। टेंथ की मार्कशीट आपको लेकर जानी है, इसमें बिल्कुल भी आप कटौती ना करें DOCUMENT VERIFICATION में। कोई भी घर पर डॉक्यूमेंट आप ना छोड़ें, लेकर जाना है सभी डॉक्यूमेंट।
आईटीआई का सर्टिफिकेट आपका मांगा हुआ है, हंड्रेड परसेंट लेकर जाना है। कास्ट सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र आपको लेकर जाना है। सेंटर का आपका कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, नहीं है तो बनवा लें क्योंकि आपके पास समय है दोस्तों अभी भी। अगर अभी भी आपने डॉक्यूमेंट नहीं बनवाए फिर ये मत बोलना कि हमारे पास समय नहीं था, हमें पता नहीं था क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। सभी बातें मैं आपको बता रहा हूँ। वीडियो अच्छी लग रही है तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें EXAM 4U चैनल को। बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। डेली करंट अफेयर भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट करंट अफेयर मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। कोई भी एग्जाम हो, तीन से चार क्वेश्चन आपके हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं करंट अफेयर को, तो आप डेली करंट अफेयर भी जरूर देखा करें। आईडी प्रूफ आपको लेकर जानी है, आधार कार्ड हो आधार कार्ड लेकर जाए, पैन कार्ड हो पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस हो ड्राइविंग लाइसेंस लेकर जाए, वोटर आईडी हो वोटर आईडी लेकर जाए, पासपोर्ट हो पासपोर्ट आप लेकर जाए। ये सभी डॉक्यूमेंट आपके मांगे हुए हैं। डोमिसाइल आपको लेकर जाना है, यानी मूल निवास प्रमाण पत्र रेजिस्टेंस प्रूफ के लिए आपके लिए मांगा हुआ है। तो ये हो गया आपकी डॉक्यूमेंट Verification की बात। अब बात कर लेते हैं आपकी सिलेक्शन प्रोसेस की। तीन प्रोसेस है दोस्तों आपका, रिटन एग्जाम, देन उसके बाद DOCUMENT Verification, उसके बाद होगा आपका मेडिकल। रिजल्ट आपका अगस्त में आएगा, पहले या दूसरे हफ्ते में। मुंबई का आपका पेपर जल्दी होने की संभावना है, हो सकता है जुलाई के पहले हफ्ते में भी करा दिया जाए। तो आप तैयारी अपनी जारी रखें मुंबई के पेपर की। आपका जो है भर्ती कैंसिल बिल्कुल भी नहीं होगी, कोरोना की वजह से पेपर जो है पोस्टपोन्ड हुआ है। तो रिटर्न आपका एग्जाम हो चुका, DOCUMENT Verification होने वाला है बहुत ही जल्दी, रिजल्ट आने के बाद जब आपका मुंबई का पेपर हो जाएगा। और मेडिकल आपका मिलिट्री हॉस्पिटल में कराया जाएगा, मिलिट्री डॉक्टर्स की देखरेख में। कुछ स्टूडेंट के सवाल थे कि सर क्या गवर्नमेंट हॉस्पिटल का चल जाएगा मेडिकल? दोस्तों अभी ऐसी कोई खबर नहीं आ रही है। हो सकता है इस बार गवर्नमेंट हॉस्पिटल का भी मान्य कर दिया जाए, क्योंकि कोरोना की वजह से भीड़ भाड़ ना हो कहीं पर भी, गवर्नमेंट हॉस्पिटल का भी मान्य कर दिया जा सकता है। लेकिन अभी तक कोई ऐसी सूचना नहीं आई है, कोई भी ऐसी खबर नहीं आई है, तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल का आपका अभी तक मान्य नहीं हुआ है। जो मेडिकल होगा आपका मिलिट्री हॉस्पिटल का ही मान्य होगा, मिलिट्री डॉक्टर्स की देखरेख में। तो सभी बातें मैंने आपको बता दी, सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। मेडिकल के लिए मैंने आपके लिए वीडियो बना रखी है, प्रीवियस वीडियो आप जाकर देख सकते हैं, उसमें मैंने क्राइटेरिया बता रखा है क्या क्या मेजरमेंट आपका मांगा हुआ है मेडिकल के लिए। कोई और क्वेश्चन क्वेरी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लीजिए। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो फटाफट से लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर भी कर दें जिसने भी INDIAN NAVY TRADESMEN MATE का पेपर दिया है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट आती रहे सभी का नोटिफिकेशन सबसे पहले हंड्रेड परसेंट सटीक जानकारी के साथ EXAM 4U चैनल पर मिलता रहे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।